जय श्री राम दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel Mitu truck vlogs में और मैं आपका भाई मित्तू। तो वक्त हो रहा है दिन के एक। मैंने सोचा यार महिंद्रा की गाड़ी का रिव्यू वीडियो कर लेते हैं, बहुत टाइम हो गया था। मैं कहा महिंद्रा की गाड़ी का कोई अच्छा सा रिव्यू करते हैं, जितना अगर मुझे नॉलेज है उतनी कर मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। ये भाई कट स्विच लगा गाड़ी का। महिंद्रा की ये गाड़ी है B S six brand new दो हज़ार बाईस मॉडल। मैं आपको फुल डिटेल पहले क्या करता है कि बाहर से गाड़ी को दिखाता हूँ, बाहर से जो भी चैसी से लेके घोड़ों से लेके बॉडी तक का जो दिखाता हूँ। ये ब्लाजो है, mahindra blazo है ना, और ये कैबिन वाली गाड़ी है फुल। तो बाहर चल के मैं आपको पहले सिस्टम बाहर का दिखाता हूँ, उसके बाद अंदर आते हैं। तो निकलते हैं दोस्तों बाहर। सो दोस्तों ये रही गाड़ी जिसमें एक बहुत बढ़िया महिंद्रा का जो नाम है वो है और लोगो है, प्लस ये है Mahindra Blazo X thirty five. अब सामने से देखोगे ना तो कैबिन विद चेसिस में गाड़ी है और मतलब बहुत ही कमाल की गाड़ी है। मैं खुद मतलब बी एस सिक्स गाड़ी है, मैं खुद महिंद्रा की गाड़ी मुझे इतनी पसंद है, मतलब ये वाली, क्योंकि मैंने चलाई है और मुझे लगती भी बहुत ही ज़्यादा कमाल है दोस्तों। अभी मैं आपको नीचे से गाड़ी के ना एक एक पार्ट, एक तो गाड़ी ना बिल्कुल प्रॉपर एक अच्छी जगह नहीं लगी है क्योंकि यहाँ पे ना कंफर्टेबल नहीं है पूरी तरह से। यहाँ पे आप नज़र मारोगे ना तो लाइट देख रहे हो आप किस तरह से हिल रही है, ये मेरे को लग रहा है अपसेट है ना। और इस तरफ से भी आप अगर गाड़ी चेक करोगे तो इस तरफ से भी गाड़ी एक कमाल का मतलब एक फील दे रही है और बहुत ही मतलब कमाल का इसका काम हुआ है है ना। और काम हुआ है इसका, ये देखोगे आप G S Khan body builders, गली नंबर थ्री, हीराबाग, पटियाला में। तो पटियाला में इसका काम हुआ है दोस्तों। अभी जाऊंगा पहले चैसिस में, नीचे घुसूंगा, नीचे जाकर आपको प्रॉपर गाड़ी दिखाऊंगा। ज़्यादा मतलब बढ़िया तब रहता है दोस्तों जब हमारी गाड़ी हम खरीदते हैं, जब हमने कैबिन के साथ गाड़ी ली तब ही मुझे आपको मतलब पूरा एक रिव्यू वीडियो, जब भी मतलब अगली गाड़ी का कोई भी प्लानिंग होगी तो मैं पूरी एक रिव्यू वीडियो बनाऊंगा, कैबिन और विदाउट कैबिन, और आप अपना पीछे जो बॉडी होती है वो लगने से पहले पहले। अभी क्या करते हैं गाड़ी को ना बंद होने देते हैं पहले, उसके बाद गाड़ी के नीचे चल के आपको प्रॉपर दिखाता हूँ। दोस्तों इस गाड़ी में जो कैबिन का काम हुआ है, जो बॉडी का काम हुआ है, मतलब वो बहुत ही कमाल हुआ है। और आप पीछे देखोगे तो पीछे से भी गाड़ी को प्रॉपर एक अच्छी बना के रखा है। और जो मैं आपको दिखाता हूँ स्टपनी, तो स्टपनी आपको इसमें यहाँ पीछे मिलेगी ना कि आगे। सताईस फुट की ये गाड़ी है टोटल कुल मिला के। और नीचे देखोगे तो जो डंडे के टायर है, हमारी लैंग्वेज में इसको डंडे के टायर बोलते हैं, तो डंडे के टायर आप लोग देखोगे तो प्रॉपर एग्जैक्ट वैसे ही जैसे मैंने आपको पहले एक गाड़ी दिखाई थी वहीं पे। और मतलब अभी महिंद्रा ने बहुत सारी चीज़ें भी मतलब चेंज की है, जिस जिनका फ़ायदा भी है फ़ायदा भी नहीं है। अब घोड़े देखोगे तो घोड़े प्रॉपर जो आपकी चैसी है उससे में भी एक डेढ़ दो इंच के आसपास में ऊपर होंगे, है ना। और ऐसा कोई मतलब दिक्कत नहीं। और नीचे से जो काम हुआ है घोड़ों का वो भी एक बराबर हुआ है, है ना।
दोस्तों इन गाड़ियों की क्या खूबी है कि इनमें पावर इतनी ज़्यादा दे रखी है ना इस बार महिंद्रा ने, कमाल की पावर। एक क्लच प्लेट और जो गियर है वो भी मतलब काफ़ी ज़्यादा हैवी दिया है मेरे हिसाब से। इसमें मतलब जो गियर है वो इडियन का गियर है, सिक्स स्पीड है ना, और एक रिवर्स गियर के साथ। और दोस्तों जो इंजन का जो पावर है वो टू एट्टी हॉर्स पावर है। और दोस्तों जो लिफ्ट के गुब्बारों की बात करें वो बहुत ही इस बार काफ़ी अच्छे तरीके से और काफ़ी मतलब ये इनके ना जाने के चांस बहुत ही ज़्यादा रहते हैं इन गुब्बारों के, तो ये प्रॉपर दिए रखे हैं। साढ़े सात या सवा सात टन के आसपास का ये वेट उठा लेते हैं दोस्तों, है ना। और सबसे ज़्यादा ब्रेक की बात करें तो इनमें सबसे ज़्यादा ब्रेक इस चक्के में रहती है, है ना, इन दोनों में जो आपका लिफ्ट वाला चक्का रहता है ना। एंड यहाँ मेन चीज़ आती है बैटरा दोस्तों, तो इस बार पहले की तरह ही पहले कट स्विच नहीं दिए जाते थे, अब कट स्विच भी दे रहे हैं और डबल बैटरी चौबीस वोल्ट के साथ गाड़ी आपको मिल रही है। यार एक एक तो नीचे जाना is not comfortable दोस्तों। यहाँ से आपको प्रॉपर दिखेगा, ये आपकी छींक मशीन रहती है। और जो शाफ्ट है दोस्तों, शाफ्ट का साइज भी आपको पुरानी गाड़ियों के मुकाबले बहुत ही मतलब ज़्यादा मिलेगा। और गियर देखोगे तो हल्का हल्का ना गियर में लीकेज है। और आगे गाड़ी की सर्विस आई है जिसकी वजह से आप देख रहे हो जो वापसी पाइप होती है वहाँ से किस कैसी अजीब तरह की आवाज़ आ रही है। आपको प्रॉपर मेरी आवाज़ आ भी नहीं रही होगी। और नीचे दोस्तों इसमें गजब गजब की मतलब इलेक्ट्रिक काम इतना ज़्यादा हो गया है। आप देखोगे मैं किस तरह बैठा हूँ, मैं गाड़ी के नीचे भाई इस कदर बैठा हूँ खतरनाक तरीके से, है ना। तो गाड़ी अभी ये बिल्कुल लेटेस्ट है दोस्तों। साइलेंसर देखोगे, साइलेंसर का देखो यहाँ धुआं आ रहा है, पानी छोड़ रहा है साइलेंसर। बहुत दिनों बाद गाड़ी स्टार्ट हुई है क्योंकि आजकल हमारे प्लांट बंद है। और नीचे से भी दोस्तों बहुत ही मतलब महिंद्रा की गाड़ी मुझे इसीलिए पसंद है, एक तो इसमें खिंचाई बहुत कमाल की है, है ना, पावर हर कुछ है, और टायरों की माइलेज भी बहुत अच्छी है, है ना। और जो इलेक्ट्रिक सिस्टम है वो भी एक नॉर्मल जैसा मुझे लीलैंड पसंद है वैसे ही इन्होंने प्रॉपर एक गाड़ी बना रखी है दोस्तों। अब मैं बाहर निकलता हूँ यहाँ से। तो दोस्तों जो मतलब गाड़ी में ग्रिल दे रखी है ना वो भी मतलब इतनी बढ़िया दे रखी है। आप लोग देखोगे पहले बड़ा मुश्किल होता था इस इस चीज़ को होल्ड करके रखना। और यहाँ से इसमें जो लॉक है वो एक नॉर्मल सा बिल्कुल प्रॉपर जगह पे एक लॉक दे रखा है, ड्राइवर को परेशान होने वाली बिल्कुल भी कोई बात नहीं है। और देखोगे तो जो ब्रेक ऑयल है वो भी बाहर दिया है, अंदर की मतलब कोई दिक्कत ही नहीं है, वो ख़त्म कर दी है। कूलेंट का रख लो आप, रेडिएटर का रख लो। अभी गाड़ी हल्की हल्की गर्म हो गई है, बहुत दिनों के बाद गाड़ी स्टार्ट हुई है, है ना। हमारे यहाँ पे प्लांट बंद है जैसे कि मैंने आप सबको बताया है। और इंजन ऑयल चेक करने का देखोगे तो दोस्तों यहाँ पे गेज दे रखी है। इंजन ऑयल की बात करेंगे अगर हम तो अभी तो गाड़ी स्टार्ट कर दी थी तो इंजन ऑयल दिखाना तो मुश्किल हो जाएगा। एक तो गाड़ी की सर्विस आई है, गाड़ी की आ रखी है सर्विस दोस्तों, तो अपन अभी गर्म गाड़ी का इंजन ऑयल चेक करेंगे तो ये मतलब ऐसे करना नहीं चाहिए, बट आपके लिए मुझे करना पड़ा, है ना। जो सारा सिस्टम दे रखा है इन्होंने ई सी एम वी सी एम का, वो यहीं पे ही सारा दे रखा है, बाहर के बाहर ही थोड़ा सा इससे कनेक्ट होके अंदर वाली साइड को है, मैं वो भी आपको अंदर से दिखाऊंगा।
दोस्तों जो कैबिन के आपको सॉकर्स मिलेंगे वो आपको इन पॉइंट में मिलेंगे, देख रहे हो, जो आपकी गाड़ी ऐसे जंप करती है, बाउंस करती है रोड में, है ना, उनकी वजह से करती है। और ग्रीस, जैसे कि हम लोग ग्रीस करवाते हैं गाड़ी में, तो सॉकर्स में भी ग्रीस होती है। इस पॉइंट पे आपको दिख रहा होगा दोनों तरफ को हल्की हल्की सी, ऐसी कोई मतलब बहुत ज़्यादा नहीं होती, थोड़ी थोड़ी सी ग्रीस करवानी पड़ती है ताकि इनमें ना जान रहे, तो ऐसे फिर ये खाली हो जाते हैं। तो अब चलेंगे अपन गाड़ी के अंदर। पहले ग्रिल है जो उसको बंद कर लेते हैं। ठाकुर साहब ग्रिल बंद करो। तो योगेश भाई की ये गाड़ी है, इन्होंने अभी लिया। योगेश भाई कितना टाइम पहले लिया आपने गाड़ी है?
आठ मंथ पहले ली
ये कितने की पड़ी थी आपको गाड़ी?
बढ़ गई थी तैतीस लाख की।
तैंतीस लाख की, पूरा कैबिन वैबिन
पूरा पूरा तो सैंतीस लाख की।
सैंतीस लाख की पड़ी थी। आपको कैसी लगी मतलब mahindra गाड़ी आपको कैसी लगती है?
अच्छी है mahindra की गाड़ी, अच्छी है। हमारे पास भारत सब बढ़िया है।
ठीक है, माइलेज वाइलेज में सब बढ़िया है। आपके पास और mahindra गाड़ी कितनी है?
एक और है और एक भारत बेंज की बारह चक्के।
एक भारत बेंज की है, बारह चक्का ही। चलो दोस्तों अंदर से मैं आपको गाड़ी दिखाता हूँ। दोस्तों यहीं पे आपको एक पचास का पचास लीटर का, दोस्तों यहीं ड्राइवर साइड की तरफ आपको एक यूरिया का टैंक भी यहीं मिलेगा एंड दूसरा आपको डीजल टैंक भी यहीं इसी पॉइंट पे मिलेगा। यूरिया का मुझे पता नहीं यार, यूरिया मुझे क्यों अच्छा नहीं लगता कि यूरिया नहीं यूज़ होना चाहिए, है ना। यूरिया का सिर्फ एक खर्चा ही है जो मेरे को लगता है, आपको क्या लगता है आप लोग बताना।
ये सभी गाड़ियों में।
दोस्तों आप लोग एक चीज़ चेक करोगे ना, ये टी क्यू जो स्टीयरिंग ऑयल होता है उसका डब्बा है। तो ये वाली जो प्रॉब्लम है ना mahindra में बी एस सिक्स जितनी भी गाड़ी आई है उन सब में ये वाली जो लीकेज की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा है। काफ़ी जितनी भी मैक्सिमम गाड़ी आई है उन सब में बहुत ज़्यादा है। तो ये चीज़ मतलब mahindra को ठीक करनी चाहिए। अभी अपन क्या करते हैं, गाड़ी को ओपन करके अंदर बैठते हैं, अंदर से आपको गाड़ी दिखाता हूँ मैं। सो दोस्तों अंदर से गाड़ी एक डिजिटल मीटर के साथ प्रॉपर, और हैंड ब्रेक आपको यहाँ मिलेगी, और एक कैबिन, एक फर्स्ट क्लास मतलब एक जो सबसे बेस्ट कैबिन मिलेगा वो आपको इसमें मिलेगा, है ना, mahindra में। और काफ़ी मतलब काफ़ी लोगों की ये चॉइस है, ये वाली गाड़ी चॉइस है, काफ़ी लोगों की दूसरी गाड़ी चॉइस है जो काउल में आती है। मगर दोस्तों मैं अपना बताऊं तो मुझे तो ये वाली ज़्यादा बेस्ट लगती है, है ना, क्योंकि काउल वालों का वो लेते हैं लोग, काफ़ी लेते हैं। अगर हम अदर कंट्रीज़ में देखेंगे ना तो वहाँ पे आपको काउल में बहुत रेयर कोई गाड़ी मिलेगी या मे बी मिलेगी नहीं। ये वाली गाड़ी आपको ज़्यादा मिलेगी कैबिन वाली, है ना, तो मैं भी इसको ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। आप लोग अपना आइडिया बताना, आप लोग अपना कमेंट बताना। और दोस्तों तो कुछ लोग ये भी बोलेंगे कि मितू भाई यार आपको डिटेल पता नहीं होती, आप लोगों ने डिटेल पूरी नहीं दी, ये वो सो है ना। तो मैं मेरे भाइयों मैं आपको बताऊं, मुझे जितनी नॉलेज है ना तो मैं उतनी आपके साथ शेयर कर देता हूं और आप लोग पसंद भी करते हो है ना। तो अपन आगे आगे शुरू करते हैं दोस्तों। ये ये जी पी एस है दोस्तों जो कंपनी से लगा है ना, और दोनों डोर ओपन होने पे लाइट ओपन हो गई है ना। ये वाला क्लोज है, वहां से खुला है तो लाइट ओपन हो गया। अंदर भी दोस्तों काफ़ी अच्छा कैबिन है, अंदर से देखोगे तो काफ़ी खुला और काफ़ी अच्छा कैबिन है। पर्दे वर्दे गाड़ी के घर गए हुए हैं। और अब मैं क्या करता हूँ कि इसका एक और आपको जो खूबी है वो दिखाता हूँ। तो दोस्तों एक जो मैं आपको खूबी बताऊँ इन गाड़ियों में आ रही है है ना, तो वो देखोगे आप, ये स्टीयरिंग एडजस्टर बोलते हो तो पता नहीं क्या है इसको, पर मैं स्टीयरिंग एडजस्टर बोलता हूँ, जो आपकी गाड़ी को प्रॉपर जो आपको कार में सुविधा मिलती है वो मिलेगी। अपने हिसाब से आप स्टीयरिंग सेट करो, अप करो, डाउन करो, कहीं भी कर लो है ना, जहाँ पे आपको कंफर्टेबल हो रहा है वहाँ पे गाड़ी का स्टीयरिंग आप कर सकते हो। ये मतलब एक बहुत ही अच्छी चीज़ महिंद्रा में मिली है है ना। बहुत ही मतलब ऐसा तो है नहीं, अब तकरीबन जो अगली गाड़ी आ रही है उनमें भी दे रहे हैं, पर मे बी जो टाटा की गाड़ी उसमें नहीं आ रहा है, शायद टाटा की गाड़ियों में भी ये चीज़ नहीं आ रही है महिंद्रा में, और मे बी भारत बेंज में ये चीज़ आ रही है। अब मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों अंदर से ना एक प्रॉपर देखो आप, गाड़ी का जो कैबिन है वो इतना कमाल लग रहा है दोस्तों मुझे। और वही आपको तीन बटन इसमें दे रहे हैं, लाइट हैवी टर्बो है ना। और ये गाड़ी आपको पहाड़ के लिए मतलब बेस्ट है मेरे, मेरे हिसाब से तो, मतलब सबसे बेस्ट है ये, क्योंकि माइलेज की तरफ से भी काफ़ी अच्छी है, माइलेज भी ऐसी कोई बुरी नहीं है, और खिंचाई में भी गाड़ी मतलब बेस्ट है। भारत बेंज की जो गाड़ी है वो पहाड़ों में इतना बेस्ट नहीं दे पाती अपना, थोड़ा डीजल भी ज़्यादा उठा लेती है। और ओवरलोड के लिए दोस्तों ये गाड़ी ओवरलोड के लिए मैं खुद बता रहा हूँ, मैं खुद भी पैंतीस पैंतीस अठतीस अठतीस टन और चालीस चालीस टन लेके आया हूँ महिंद्रा की सोलह बारह चक्का गाड़ी में। भारत बेंज में इतनी नहीं हो पाता इतना है ना, तो इसलिए मैं भारत बेंज बहुत ही ज़्यादा प्रेफर करता हूँ। और बिल्कुल कंफर्ट, ऐसा नहीं है कि आपको दिक्कत हो रही है। हाँ दोस्तों ए सी ब्लोअर में आप, मैं आपको बताऊँ कि ए सी गाड़ी चलती गाड़ी में तो बिल्कुल नॉर्मल डीजल उठाता है ना, बट मान लो अगर आप कहीं पे रुके हो, आप लोग जैसे खड़ी गाड़ी में ए सी यूज़ कर रहे हो तो तो मैं कह सकता हूँ कि महिंद्रा गाड़ी डीजल ज़्यादा उठाती है। आप लोगों का क्या मानना है आप लोग कमेंट करके बताना। भारत में इसकी गाड़ी नहीं उठाती है, ये बहुत ज़्यादा डीजल उठाती है खड़े में, और खड़े में उठाती हर गाड़ी उठाती है वैसे तो मैक्सिमम, पर इस गाड़ी का यही एक मतलब जो मुझे कमजोरी लगी कि यार हम लोग अगर हम एसी खड़ी गाड़ी में चला रहे हैं तो डीजल बहुत ही ज़्यादा उठाती है, जिससे बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। नई गाड़ी जो महिंद्रा की आ रही है, मान लो ये भी गाड़ी आई तो शुरू में इन्होंने बहुत ही ज़्यादा डीजल खाया। अब शुरू में दोस्तों चलेगी गाड़ी, थोड़ी खुलेगी तो कुछ टाइम तो लगेगा, तो इन गाड़ी ने शुरू में खाया, बाद में सेट आ गई तकरीबन। अब मैं आपको इसका मीटर दिखाऊंगा जो एक प्रॉपर एक डिजिटल मीटर दे रखा है इसमें। तो दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, जो इसका गियर लीवर है, सबसे पहली बात जो इसका गियर लीवर है ना, आप चेक करोगे सिक्स स्पीड गियर है, एटीओन का है, एटीओन का गियर और एक रिवर्स गियर है ना। और दोस्तों ये वाली जो चीज़ है ना इसकी, ये जो लीवर की रॉड होती है ना, ये महिंद्रा में कमज़ोर है यार, ये टूट जाती है बहुत बार, मैंने देखा है काफ़ी ज़्यादा बार ये रॉड टूटती है। और हाँ दोस्तों, यहाँ से ना कैबिन वाली गाड़ी में क्या चीज़ है कि कैबिन वाली गाड़ियों में रॉड के बाद तार है इसमें जो सीधा पीछे जाके जहाँ पे प्रॉपर एक गियर है इसका वहाँ कनेक्ट होती है। तो वो तार हमारे को तकरीबन ठाकुर साहब कितने टाइम बाद चेंज करवानी पड़ती है?
चेंज नहीं, मतलब लूज हो जाती है ना, जैसे नौ दस महीने बाद टाइट करवानी पड़ती है एजेंसी में जाके।
तो आपको क्या लगता है ये तार मतलब होनी चाहिए या फिर दूसरा ही होना चाहिए?
ये तो होनी नहीं चाहिए थी वैसे तो, नॉर्मली जो गियर आता है वही होना चाहिए था, पर कैबिन वाली गाड़ियाँ इनमें तो यही होएगा सभी में।
मतलब आठ नौ महीने के बाद दिक्कत है, वैसे तो प्रॉपर बहुत बढ़िया।
दिक्कत कोई नहीं है, थोड़ा गियर लगना, मतलब जैसे अभी टाइट होता है ना गियर अपना, वैसा ही नहीं रहेगा प्रॉपर। आठ नौ महीने बाद थोड़ा लूज हो जाएगा, फिर जैसे ही आप वो वायर टाइट करवाओगे फिर से नॉर्मली वैसे ही हो जाएगा।
तो दोस्तों आप लोगों को पता लगा होगा, अगर आप लोगों को कोई अपना सजेशन देना है तो आप लोग दे सकते हो। अभी अपन आते हैं मीटर पे, तो मीटर की मैं बात करूं, ये रहा आपका एक प्रॉपर डिजिटल मीटर, ये आपका यूरिया, ये आपका प्रेशर। एंड एक सेकंड मैं आपको स्टार्ट करके दिखाता हूँ गाड़ी। प्रॉपर दोस्तों बिल्कुल स्मूथ गाड़ी है, बिल्कुल स्मूथ गाड़ी स्टार्ट होती है। और भाई बत्ती आई हुई है, ये किस चीज़ की बत्ती होगी
ये इनमें रहती रहती है डी सी डी सी।
ये दोस्तों? ये तो परमानेंट रहती है। और आप गाड़ी का मीटर देखोगे तो हर चीज़ की ना यहाँ पे आपको फुल फुल डिटेल दे रखी है। अभी गाड़ी की सर्विस आई है तो थोड़ा यहाँ पे दिखा रहा है ना, इस चीज़ से। अभी कल तक ठाकुर साहब कब करवाएंगे सर्विस इसकी?
कल सर्विस करवा दूँगा, कल इसके पार्ट्स आ जाएंगे, जैसे फिल्टर वगैरह नहीं आए अभी एजेंसी में।
कल। इसकी इसकी सर्विस कितने हज़ार तक बैठ जाती है?
मतलब अभी तो फ्री है, लेबर फ्री है, और उसमें जैसे अपना फिल्टर डालेंगे उसी के पैसे हैं, आठ नौ हज़ार रुपये लगेगा इतना बताया उन्होंने।
आठ नौ हज़ार में। ये कितने हज़ार पे हो रही है सर्विस इसकी?
ये भी छः मंथ बाद है,
छः महीने बाद। अभी आपकी गाड़ी चली है चौंतीस हज़ार, कितने महीने में चली है?
चौंतीस हज़ार आठ महीनों में।
सो दोस्तों आठ महीनों में गाड़ी चल चुकी है। एक्चुअली क्या होता है कि हमारी गाड़ियाँ कंपनीज में लगी है, तो ऐसा नहीं है कि हम लोग बाहर जाते हैं या कहीं भी। ये आठ महीने में ये गाड़ी छः महीने मतलब साथ मान के चलो छः महीने में गाड़ी चली है चौंतीस हज़ार, तो छः महीने वाली सर्विस होगी अभी गाड़ी की कल। पर अगर मैं हो पाऊँगा तो मैं आपको फुल इसकी सर्विस भी दिखाऊंगा, है ना। अगर नहीं हो पाया तो फिर माफ़ी चाहूँगा। ये थोड़े से ये चेंजेस आपको करवाना। ये किस किस चीज़ के बटन है ठाकुर साहब?
ये भैया परे परे ए बी एस का है।
ये वाला ए बी एस का है।
हाँ, ये दूसरे नंबर पे अगर आपकी गाड़ी में साइलेंसर में, इसमें एक दिक्कत है कि साइलेंसर अगर इसमें डी एल एफ मीटर में आ जाए तो गाड़ी रोकनी पड़ती है। अगर जैसे मतलब साइलेंसर में कहीं कूड़ा काड़ा या कुछ भी कार्बन जल के बाहर निकलता है, अगर वो फंस जाता है तो ये गाड़ी खुद ही रुक जाती है। फिर वो बटन दबा के छः मिनट तक ये मतलब ऐसे रखेगा, खुद आर पी एम पच्चीस पंद्रह के ऊपर चढ़ जाएगा खुद ही, फिर वैसे जल के खुद ही नॉर्मल हो जाएगी, फिर गाड़ी आपके
फिर बत्ती हट जाएगी, है ना। और ये थर्ड वन
ये तो ऐसे ही है नॉर्मल।
ये नॉर्मल ऐसे लगा रखा है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को बताया, आप लोग ना अपना मुझे अपना अपना रिव्यू देना कि मितू भाई महिंद्रा में ये चीज़ अच्छी है, ये चीज़ बुरी है, ये होना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था। और जहाँ मैंने गलत बोला वहाँ मेरे को कमेंट करके बताना कि मितू भाई हाँ आपने ये चीज़ गलत बताई, ये चीज़ ठीक बताई। यहाँ पे प्रेशर हॉर्न लगवा रखा है, देख रहे हो आप लोग, बजेगा नहीं अभी, स्विच लगा रखा है इसका। तो ये निकाल के अगर हम बजाएं, हमारे दोस्तों हमारे यहाँ हिमाचल में प्रेशर हॉर्न बैन है, हमारे यहाँ पे चालान बहुत खतरनाक होते हैं प्रेशर हॉर्न के। बाकी मैं आपको दो तीन कुछ एक सिनेमैटिक शॉट्स लेता हूँ गाड़ी के, वो भी दिखाता हूँ। आप लोग मुझे पक्का कमेंट करके बताना कि मितू भाई ये चीज़ रहेगी, वो चीज़ रहेगी। हम क्या करेंगे, एक दिन महिंद्रा और भारत बेंज का कंपैरिजन भी करेंगे, भारत बेंज की उसके बाद रिव्यू वीडियो करेंगे, फिर तीनों टाटा, महिंद्रा और भारत बेंज तीनों का रिव्यू वीडियो भी करेंगे। जितना जल्दी होगा आप लोग कमेंट करके बताना अगर आप लोगों को ये चीज़ चाहिए होगी, है ना। तो फिर से एक रिव्यू वीडियो के साथ मिलेंगे दोस्तों, अभी के लिए जय श्री राम।